पूरी दुनिया में इब्राहिम रईसी का हेलिकॉप्टर घायब होने के खबर ऐसी फैलिक जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया ठीक तीन जन्वरी 2020 की तरह जब इरान के जंदल खासिम सुलेमानी की मौत ने बहुत बड़े युद्ध का खत्रा पैता कर दिया था क्या रईसी की मौत एक बड़े युद्ध की दस्तक है? क्या रईसी का हेलिकॉप्टर ग्रैश वर्ल्ड वर का लॉंचिंग पॉइंट है? बात बहुत गंभीर है क्योंकि एक देश के राश्रुपती की मौत हुई है रईसी की मौत एरन के अंदर हुए हैशिय और सुलेमानी की मौत बगदाद में अमेरिका दे ड्रोन हमले में हुई चार साल के अंदर एरन को ये दो बहुत बड़े हाई प्रोफाइल सतमें लगे हैं जिससे न इरान के दोस्त अलग रह सकते हैं और ना ही इरान के दुश्मन क्या ये वाकई इरान में सुलिमानी पाट्टू है एक तरफ इरान की मिलिटरी लीडर्शिप पर हमला हुआ और अब इरान की पॉलिटिकल लीडर्शिप का अंत हो गया जिस हेलिकॉप्टर में इवराहिम रईसी सबार थे उसमें उनके विदेश मंत्री हुसायन आमिर अब्दुल्ला ही अभी थी यानि प्रेसिडेंट भी खत्म और विदेश मंत्री की भी मौत इरान के प्रेसिडेंशियल हेलिकॉप्टर क्रेश में रश्रपती और विदेश मंत्री समेट 8 लोगों की मौत हुई है पूरा इरान मातम मना रहा है अब यह हादसा है या साजश सवाल लगातार उठ रहे है एक देश के राश्रपती और विदेश मंत्री का ऐसे हादसे में मारा जाना ये बात किसी के हलक के नीचे नहीं उतर रही जब राजा में 8 महीने से जारी इस्रेल की बंबारी में 35,000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और उत्तरी बॉर्डर पर लेपनान की तरफ से हिजबुला इस्रेल पर हमला कर रहा है तब इरान की लेडर्शिप का सीधा मुकाबला इस्रेल और अमेरिका से भी हो रहा है दोनों कैम्प एक दूसरे को एक आख नहीं पसंद करते एक तरफ बाइडन, नेतन्याहू और उनके नैटो के दोस्त तो दूसरी तरफ हमास चीफ इस्माइल हान्या के साथ हिजबुला और इरान की लीडर्शिप खड़ी हुई है इनके साथ रूस भी है और चीन भी खड़ा है 13 अप्रेल की रात को इरान ने इस्रेल पर मिसाइलों और ड्रोन की वारिश करके साबित कर दिया था कि पूरे पश्य मेशिया में वो अकेला देश है जो इस्रेल से सीधी टकर लेने को तयार है 300 ड्रोन और मिसाइल जब इस्रेल की तरफ बढ़ रहे थे तब पूरी दुनिया में इरान की लीडर्शिप की बाद हो रही थी बेशक इस्रेल ने इरान की तरफ से हुए 95 गोसन से ज़ादा मिसाइलों ड्रोन हमलों को नाकाम कर दिया लेकिन रैसी और खामनेई पर पूरी दुनिया का फॉरन फोकस हुआ इस हमले के बाद रैसी ने साफ कहा था कि इस्रेल पर अगला हमला बता कर नहीं किया जाएगा और इससे भी दस गुना तेज और बड़ा अटैक किया जाएगा कब भी दुनिया दो खेमों में बढ़ गए इरान और इस्रेल कैम्प आमने सामने आ गया लेकिन अब इन में से दो लोग यानि इरान के राशवती इबराहीम रैसी और विदेश मंत्रे होसायम आमिर अब्दुल्ला हिया की मौत हो चुके है सवाल है कि क्या ये हेलिकॉप्टर हादसा एक बड़े युद्ध की शुरुवात बन सकता है इरान के राशवती और विदेश मंत्रे उस हेलिकॉप्टर में सबार थे जो ऐसे दोर के लिए चुना गया जिस पर पूरी दुनिया खास कर इरान के दुश्मनों के नजर ज्यादा थी इरान के राशवती रैसी अपने पडोसी अजरबाईजान में किस कलासी और खोदा फरीन बांध का उदगाटन करने गए थे ये उस वक्त का वीडियो बताया जा रहा है जब रैसी और बाकी लोग उदगाटन वाली जगा हेलिकॉप्टर से जा रहे थे ऐसा कम ही होता है जब इरान या बाकी देश की टॉप लीडर्शिप विमान या हेलिकॉप्टर में साथ चलती है इस वीडियो में रैसी भी है और विदेश मंत्री अब्डुल्ला हिया भी इस पॉदगाटन के बाद वो वापस एरान के तबरीज शहर की तरफ जा रहे थे रईसी बेल कमपनी के युई 212 हेलिकॉप्टर पर सबार थे लेकिन रास्ते में ही उनका हेलिकॉप्टर क्रेश हो गया जहा हेलिकॉप्टर गिरा वो जगा तबरीज शहर से 15 किलोमेटर दूर वर्ज गान शहर की पासे इस हेलिकॉप्टर क्रेश कॉलेक त्यारी बहुत सी समने अरही है फमुटर के मुशाहिदे मी कुनीन बन्दल अन दगीगन जाईी हस्दम के बालगर्द हामल आई रई रईस्तूनपूर व हम्राहान शुन दर इनजा दोचार सानहे शुदे हमुटर के मीदूनीन दीरोज बद अफटतार सत्त गिसगलसी के दाश्चा मी उमदन तब्रीज दर हमीन मंतगे दर जंगल हाई अरस्बारान बे खातर इनके हवा महालूत बूदे बारश बारान दाश्टीम इनजा दोचार सानहे शुदे फिलहार सबको दर सतारह है कि अगर ये हाद सनही बलकि रईसी का हेलिकॉप्टर किसी साजिश का शिकार हुआ है तो इरान क्या करेगा? क्या इरान ऐसा बतला लेगा जो बहुत खामूशी से अंजाम दिया जाएगा? क्या इरान ने बतला लेने का जवावी मिशन शुरू कर दिया है? इस स्वत पश्ची मेशया पर बहुत बड़ा खत्रा मंडरा रहा है शायद घाजा में चल रही बंबारी से भी बड़ी तबाही दुनिया के इस इलाके की चोखट पर इंतिजार कर रही है राइसी का हेलिकॉप्टर ग्रैश होने के बाद दुनिया का रियाक्शन देखिये रूस से व्लादिमेर पुतिन ने कहा कि हमने इब्राहिम राइसी और हुसायन आमिर अब्दुल्ला हिया अपने दो दोस्त खो दिये भारत ने कहा कि इस खबर से हम दुखी है इब्राहिम राइसी ने भारत और इरान की दोस्ती मजबूत करने के लिए बहुत काम किया भारत इस वक्त इरान के साथ खड़ा है रधान मंत्री मोदी ने ये बात अपने ट्वीट में भी कही है मलेशिया ने भी कहा है कि बहुत दुख हुआ इराक ने कहा कि दुख के इस वक्त में इरान के साथ है तुर्की ने भी अफसूस जाहिर किया येरोपियन यूनियन ने कहा कि उसे अफसूस है कतर ने भी कहा दुख है पाकिस्तान में एक दिन का शोक रखा गया है चीन में शी जिन्पिंग ने कहा कि चीन में एक अच्छा दोस्त हो दिया लेकिन आसू घाज़ा के हमास और यमन के हूथी में भी वहाए है और यहीं से रईसी की मौत के बाद अगले खदम का इशारा मिलने लगा है अगले कुछ दिनों में एरान के आक्षन से बहुत बात साफ हो जाएगी लेकिन या आक्षन इस बात पर मेपर करेगा कि रईसी की मौत हादसा है या फिर एक ऐसी साज़िश जिसके बाद युद पर फुल स्टॉप लगाना मुश्किल हो जाएगा तो रईसी की मौत पर अमेरिका और इसराइल अब तक खामोश हैं सवाल उटने लाजमी हैं और रईसी की मौत पर दुनिया भर में शोक समेदनाएं जटाए जा रही है प्रदान मंत्री नरेंद मोधी ने कहा कि भारत इरान की दोस्ती में रईसी की बड़ी भूमी का रही है रईसी की मौत अब बड़ी मिस्ट्री बन गई है दुश्मनी साजश शर्गान्त दोहोखा गद्धारी बदला विश्वास खाद हत्या हाद्सा इब्राहिम रईसी की मौत की मिस्ट्री क्या आयद्फिल्ला सेद इब्राहीन रईसी खादम रर्रिजा अलेह सलाम क्यों किरार रईसी का हेलिकॉल्टर कैसे हुई रईसी की मौत जलने से शोट लगने से या वजय कुछ और रही रईसी की मौत के गुत्थी सुलजाने में दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट जुटे हैं लिहाजा ये समझना बहुत जरूरी है कि रईसी की मौत सिर्फ एलिकॉप्टर क्रैश की वज़े से होई या इसके पीछे कोई बड़ी साजश है इरान के राश्रपती इवराहीन रईसी की मौत को लेकर इस वक्त दुनिया भर में कई थ्योरी चल रही है और हर थ्योरी के बीछे कारण गिनाय जा रही है हम उन पाँच बड़ी थ्योरी को दिखाने जा रहे हैं जिसमें रईसी की मौत की वज़र का A2Z जवाब आपको मिल जाएगा लेकिन उसके पहले वो पाँच सवाल जो साजश और शंका की गुंजाईश पैदा करते हैं पहला सवाल बेल 212 हेलिकॉप्टर से सफर क्यों दूसरा लंबी फ्लाइट के लिए MI-17 से क्यों नहीं गए तीसरा सवाल इरान के खिलाफ दुश्मन ने बड़ी साजश रची चौथा सवाल खराब मौसम की जानकारी थी फिर क्यूं टेक ओप और पांचवा सवाल लेकिन सबसे बड़ा कि कहीं इंटरनाशनल या फिर इंटर्नल साजश के शिकार तो नहीं हुए इरान के राश्वपति इब्राहिम रईसी इन सवालों में रत्ती भर भी सच्चाई है तो फिर पूरी दुनिया के सामने नया और एक बहुत बड़ा संकट आने वाला है इस संकट की टीटेल आपको आगे दिखाएंगे अभी उन थ्योरी को देखते हैं जो रईसी की रहस्से मई मौद से परदा उठाएगी साजिश की ध्योरी नमबर एक एक बेहत सामान में लेकिन बहुत मजबूत सवाल उठ रहा है कि मौसम खराब था, कोहरा था, धुन थी लेकिन फिर भी रईसी का हेलिकॉप्टर टेक ओफ क्यों हुआ इसे एनिमेशन के जरिये समझते हैं रईसी के काफिले में एक, दो, तीन हेलिकॉप्टर थे, मौसम तीनों के लिए समान था लेकिन दो हेलिकॉप्टर सामान में लैंडिंग करने में सफल रहे और रईसी वाला हेलिकॉप्टर दुरगटना का शिकार हो गया सवाल है कैसे? क्या पाइलट से कोई गलती हुई? या हेलिकॉप्टर में ऐसा कोई डिवाइस फिट किया गया था जिसकी वज़़े से एक क्रेश हुआ? इस सवाल की तय तक जाने के लिए अजर्बाइजान से इरान के रिष्टे को समझना होगा जहां से रैसी का हेलिकॉप्टर टेक ओफ हुआ, अजर्बाइजान इरान की तरह ही शिया बहुल देश है लेकिन अजर्बाइजान के रिष्टे इरान से ज्यादा इसरेल से मजबूत रहे है इसके पीछे की वज़े है आर्मेनिया से अजर्बाइजान के दुश्मनी, जिसकी वज़े है सीमा विवार इस मुद्दे पर इसरेल अजर्बाइजान का साथ देता रहा है, जबकि इरान सीमा परिवर्तन का समर्थन नहीं करता और यहीं सामने आती है साजिश की ध्योरी नमबर दो अजर्बाइजान से रईसी का हेलिकॉप्टर उडान भरता है हेलिकॉप्टर के बारे में कहा जा रहा है कि वो वेल्प कंडिशन में था यानि किसी तरह की कोई तक्नीकी दिक्कत या परिशानी हेलिकॉप्टर में नहीं थी तो फिर crash कैसे हो गया? रईसी की मौत का EMP connection EMP मतलब electromagnetic pulse weapons electromagnetic pulse cannon से निकली तरंगों का इस्तिमाल करता है ये एक सुपर शक्तिशाली microwave system का उप्योग करता है EMP से निकली उर्जा, electronic उपकरनों जैसे drone में voltage व्रिद्धी का कारण बनती है इससे पहले कि drone या कोई दूसरा electronic उपकरन अपने तापमान को नियंत्रित कर सके ये electromagnetic pulse weapon उसे बेकार बना देता है तो क्या अजर्बाइजान में रईसी के helicopter के take off के पहले उसमें EMP fit किया गया या EMP के जरिये helicopter को उड़ा दिया गया? तो आकिरकार रईसी के helicopter क्रेश के लिए इरान के पूरों विदेश मंत्री ने अमेरिका को जिमेदा ठराया ज़ानकारी के मताबिक अब तक helicopter का black box नहीं मिला है इरान की बढ़ती ताकत पश्चम देशों से लेकर अमेरिका और इस्रेल तक के लिए परिशानी का कारण रही है योक्रेन युद में रूस को इरान के drone सप्लाई की वज़ए परमाणू शक्ती का सम्वर्धन वो कारण है जिसकी वज़ए से नैतो ताकतें बहुत तनाव में रही है लिहाजा ये भी शंका पैदा हो रही है कि कहीं रईसी की मौत का कारण पश्चमी देशों में रची गई कोई साजिश तो नहीं है साजिश की जोरी नंबर थी में भी रहता था क्योंकि मुल्क की तरक्की में ये प्रतिबंध बहुत बड़ी बादा है रईसी के नहीं होने पर अमेरिका ये पश्चमी ताकतें मिडल इस्ट में खुल कर खेल सकती है 2020 में इरान के लोगों के लिए हीरो माने जाने वाले जनरल कासिम सुलिमानी की एक अमेरिकी ड्रोन हमले में मौत हो गई थी और यही वज़े है कि ये शंका जताई जा रही है कि कहीं रईसी की मौत के पीछे पश्चमी ताकतें तो नहीं है अमेरिका ने इम रईसी की मौत की वज़े किसी तरह की साजिश होने से शुरुवाती तोर पर इंकार किया है लेकिन फुल प्रूफ इंकार अब भी बाकी है जाहिर है शक्क की बड़ी गुंजाईश अब भी शेश है साजिश की ध्योरी नमबर चार ये रईसी थे जिन्होंने हमास का खुल कर समर्थन किया ये रईसी थे जिन्होंने यमन के हूथी विद्रोहियों को समर्थन दिया ये रईसी थे जिन्होंने लेबनान के हेजबुला का समर्थन किया और ये तीनों मिलकर इस्रेल को जख्म देते रहे हैं इसी लिए कहा जा रहा है ये तत्य है कि हमास को इरान से समर्थन मिलना बंद हो जाए तो गाजा से लेकर रफा तक इसरेल कपजा कर ले और यही वज़े है कि रैसी की मौत का इसरेल से कनेक्शन जोड़ा जा रहा है इस साजिश को मजबूती देने के लिए कहा जा रहा है कि अजरबाइसान में जब रैसी मौझूद थे उसी वक्त इसरेल के खुफिया एजनसी मौसाद ने उनके हेलिकॉप्टर के साथ छेड़ चाड़ की इसरेल अकसर अपने दुश्मनों को विदेशी जमीन पर मारने की साजिश रचता है मौसाद ऐसे ओपरेशन को अंजाम देती है लेकिन यहां ध्यान देने वाली बात है कि अजरबाइसान में मौसाद ही आक्टिव नहीं है बल्कि इरान के रिवलुशनी गार्ड भी बड़ी तादाद में मौझूद है सवाद भूम फिर कर वहीं पहुँच जाता है कि फिर क्या हुआ था रैसी के हेलिकॉप्टर के साथ कैसे क्रैश हो गया हेलिकॉप्टर जिसमें रैसी की मौत हुई साजिश की जोरी नमबर फांच एक शंका ये भी जताई जा रही है कि रैसी की मौत की वज़े इंटरनाशनल नहीं इंटर्नल शड़ियंतर हो सकता है